जब से मुंबई के पांस टोल नाकों पर टोल टैक्स में बढ़ुत्री की गई है तब से ही राश्ठाकरी की पार्टी मनसे स्मुद्धे को लेकर आक्रामक हो गई है फैसले का विरोध करते हुए महारास्ट नौनिर्मार सेना ततकाल इसे रद करने की मांग कर रही है वही मनसे प्रमुक राश्ठाकरी ने टोल टैक्स को सबसे बड़ा स्कैम बताया है टोल बढ़ुत्री के विरोध में महारास्ट नौनिर्मार सेना की नेता अविनास जाधों पिछले चार दिरों से भूख हर्ताल पर बैठे हुए थे हाला कि मनसे प्रमुक राश्ठाकरे से मुलाकात करने के बाद उन्होंने अपना अन्शन खत्म कर दिया है मनसे प्रमुक राश्ठाकरे ने वहां मौझूद सभी लोगों से मुलाकात की और आश्वाशन दिया है कि जल्द से जल्द वा टोल टैक्स को लेकर मुखमंत्री एकनात शिंद से मुलकात कर चर्चा करेंगे हाला कि मन्से प्रमुकरास ठाकरे ने साफतोर पर चेताओनी दी है कि लगाया गया टोल टैक्स का फैसला वापस नहीं लिया गया या टोल टैक्स खत नहीं किया गया तो आने वाले समय में मन से कारिकरता अपने स्टाइल में कारवाही करेंगे में के वी या पुष्रना बसलियोती है अजि में कि कालfon के ला नमसकर सन्मजर अबजर या जब हीज दे काल्फोन के लाइन के लाइना साइडरे पड़े आश्ते हो उप्षण वगरे अपले के काम नहीं होगा अख्वक कर दो दो जो जो कोई तो अध्वध असली और अधर अधरन पर गेले आनेक वर्ष या तोल चे संदर बावदे महाराष्ट्र नौन माटसे ना इन यानी कादून लोगेली जभड़ पास महाराष्ट्र मुनले अधिकृत अन अधिकृत आशे दोड़ पास्टत्रते सम्नुट तोल लाके आमी बंद खेले आणी त्यास वहला तुम्हाला आठवत असेल तर शिवसेना ने भारतिय जंता बक्षांची जयोला जाहिर नमा अला होता जाहिर नमा अला होता है जाहिर नमा अला होता है आमी तोल मुक्त महाराष्ट करूँना